Hello and welcome to XavByte. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको ओप्पो फ़ोन के अंदर किसी भी वीडियो या फ़ोटो को डिलीट करके रिकवर करने का ऑप्शन बताऊंगा, वो भी बिना किसी सॉफ्टवेयर के। तो ये कैसे पॉसिबल है, चलिए देखते हैं। अगर आपके पास ओप्पो फ़ोन है तो यहाँ पे आप सबसे पहले फ़ोटो ऑप्शन पे क्लिक कीजिए, तो यहाँ पे आपका गैलरी ओपन हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे आपको एक फ़ोटो को डिलीट करके दिखाता हूँ लाइव। तो यहाँ देखिए मैंने एक फ़ोटो को सेलेक्ट किया है, यहाँ पे इसे डिलीट कर देता हूँ। तो देखिए मेरा फ़ोटो यहाँ से जैसे ही क्लिक करूँगा डिलीट फ़ोटो पे, यहाँ पे डिलीट हो जाता है। तो अब इसे रिकवर कैसे करूँगा विदाउट एनी सॉफ्टवेयर? तो बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है आपके ओप्पो फ़ोन में। यहाँ पे सबसे पहले आपको फिर से फ़ोटो ऑप्शन पे जाना है। तो यहाँ पे चलिए मैं फ़ोटो ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे फ़ोटो के जस्ट बगल में आप देख सकते हो ऊपर की ओर एल्बम्स, तो एल्बम्स में क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो मीडिया टाइप में यहाँ पे वीडियो, जीआईएफ, बर्स्ट और रिसेंटली डिलीटेड का ऑप्शन है। तो रिसेंटली डिलीटेड पे ऑप्शन पे जाओगे तो यहाँ पे देख सकते हो जिस फोटो को आपने डिलीट की थी वो यहाँ पे रिस्टोर है। तो यहाँ पे आपको इसे वापस रिस्टोर करने का दो ऑप्शन है, यहाँ पे रिस्टोर या डिलीट। तो यहाँ रिस्टोर पे जैसे क्लिक करोगे रिस्टोर फोटो पे, तो ये वापस आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ ओपन करके। वापस फ़ोटोज़ के अंदर जाऊँगा, ये देखिए मेरा फ़ोटो जो मैंने डिलीट किया था वापस रिस्टोर हो गया है। तो इसी तरीके से आप अपने videos को भी रिकवर कर सकते हो। देखिए मैंने आप यहाँ पे एक वीडियो को सेलेक्ट किया है और यहाँ से इसे आपके सामने डिलीट करूँगा। देखिए यहाँ पे गैलरी से यहाँ से डिलीट हो गया है। तो वापस से आप फ़ोटोज़ के जस्ट राइट साइड में एल्बम पे क्लिक कीजिए और रिसेंटली डिलीटेड ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। तो यहाँ देखिए आपका जो रिसेंटली डिलीटेड वीडियो है यहाँ पे आप देख सकते हो। आपको उसका सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको वही दो ऑप्शन आएगा, रिस्टोर, रिस्टोर वीडियो पे क्लिक करना है और वापस आपके गैलरी में ये जो डिलीटेड वीडियो है वो रिस्टोर हो जाएगा। ये देखिए, तो ये सिर्फ ओप्पो फ़ोन में ही ये फैसिलिटी अवेलेबल है। मुझे नहीं मालूम Xiaomi में है और Realme में है कि नहीं। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो इसे लाइक और शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिएगा। और अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।